सासाराम के चेनारी थाना क्षेत्र के गुप्ता धाम जाने के दौरान पहाड़ी नदी में अचानक पानी आ जाने से दर्जनों कांवरियों के फंसे होने का एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। बताया जाता है कि यह वायरल वीडियो एक अगस्त का है। बता दें कि पहाड़ी क्षेत्र में जब मूसलाधार बारिश होती है तो पहाड़ से निकलने वाले नदियों में कुछ इसी तरह से उफान आते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद यह पानी निकल भी जाती है। लेकिन इसी दौरान कई कांवरियां फंस गए और किसी तरीके से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। बताया जाता है कि पनिहारी घाट से आगे बढ़ने पर सुगवा नदी में उफान आने के कारण यह स्थिति उत्पन्न हुई थी, लेकिन घंटे दो घंटे के बाद पानी की रफ्तार कम हो गई और लोग सुरक्षित बाहर निकल गए। बता दें कि 20 जुलाई को भी कुछ इसी तरह से पहाड़ी के सीता कुंड में उफान आया था, जिसमें कई दुकानें जो फुटपाथ पर लगी थी वह डूब गई थी। कुछ इसी तरह का नज़ारा एक अगस्त को भी देखा गया है। उस दिन सावन का तीसरा सोमवारी था और आपको बता दें कि पनियारी घाट के पास चचरी नुमा पुल भी है, जिसे लोग बड़े ही मुश्किल से पार करते दिख रहे हैं। बता दें कि कैमूर पहाड़ी पर जब भी मूसलाधार बारिश होती है तो पहाड़ी नदी में अचानक पानी की धार तेज हो जाती है।